दोस्तों नमस्कार, bakrikailaj और देखभाल चैनल में एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है। साथियों, आज जो आप स्क्रीन पे बकरी देख रहे हैं, इसके थनों को जरा गौर से देखिए, इसके अडर को देखिए। अडर में एक विशेष प्रकार की स्वेलिंग आ रखी है जिसे हम अडर एडिमा बोलते हैं। अडर एडिमा में क्या होता है कि अडर में सूजन आ जाती है और उस सूजन में अक्सर पानी ही भरा रहता है। जब हम इसको देखेंगे तो जहाँ से दूध निकलना चाहिए वहाँ से दूध निकल रहा है, लेकिन जो अडर है फूल करके इतना बड़ा हो गया है और इसमें पानी भर गया है। तो आज इस वीडियो के माध्यम से अडर एडिमा का प्रैक्टिकली इलाज आप सभी के बीच प्रस्तुत किया जाएगा, जो हमारी टीम के द्वारा आज किया जा रहा है। फ्रेंड्स, ये देखिए, जब हम चेक करेंगे तो इस प्रकार की जो सूजन होगी उसमें गड्ढा बनेगा और हमें साफ एकदम से पानी लगेगा कि अंदर से चमक रहा है, साफ पता लग रहा है कि अंदर इसके पानी भरा हुआ है। ये देखिए, यहाँ पे हमारे रवि जी और जो साथी है वो देख रहे हैं। देखिए, ये देखिए कि भाई इसके पानी तो भरा हुआ है। अब जब पानी भरा हुआ है तो करना क्या है, तो हमारे रवि जी ने अठारह नंबर की निडल हाथ में ली है। ये देखिए, अठारह नंबर की जो निडल है वो हाथ में ली है और इस निडल की सहायता से हल्के से प्रिक करके इसमें से पानी निकालेंगे ताकि ये जल्द से जल्द हल्का हो जाए। कई बार हमारे जो प्रैक्टिशनर भाई है वो क्या करते हैं कि बिना पानी निकाले इलाज करते हैं, उसमें बहुत समय लगता है। ये देखिए, यहाँ से प्रिक किया, पानी निकल रहा है। पैर हिला रही है तो पैर पकड़वा देंगे। ये देखिए यहाँ से ये। अब कई भाइयों के ये प्रश्न रहते हैं कि आप ऐसे कर रहे हो तो यहाँ से ख़राब हो जाएगा, ये तो इन्फेक्शन हो जाएगा। लेकिन जब बराबर हम एंटीबायोटिक लगा रहे हैं तो इन्फेक्शन नहीं होगा। ये देखिए, पानी इस कदर गिर रहा है। ये देखिए, इतने से प्रिक हमने किए हैं, इतने प्रिक में इतना पानी गिर रहा है। ये देखिए, अब यहाँ पे क्या होता है कि इन कोशिकाओं में पानी ही पानी भरा है, तो लगभग हमें काफ़ी जगहों से इस प्रकार के छेद करने हैं ताकि ये पानी निकल सके। बाद में हम जब एंटीबायोटिक लगा देंगे तो उसके बाद इन छेद की कोई दिक्कत नहीं आएगी, ये छेद भर भी जाएंगे और नहीं भी भरेंगे तो इनमें से पानी जो है वो टपकता रहेगा, लगातार नीचे टपकता रहेगा। ये देखिए, कोई नहीं छेड़ रहा है उसके बावजूद नीचे टपक रहा है। कई बार क्या होता है फ्रेंड्स, ये अगर हम पानी नहीं निकालते हैं उस स्थिति में एक कंडीशन ये होती है कि ये पानी यहाँ पे गाढ़ा हो जाता है और जब गाढ़ा हो जाता है तो दिक्कत पैदा कर देता है। कई बार ये देखिए हमारे मनोज जी तैयार कर रहे हैं, नई इन्होंने सिरेंज ले ली है, पाँच एम एल की सिरेंज इन्होंने यूज़ की है। इसके अलावा बीस नंबर की निडल भी इन्होंने न्यू निकाल ली है। अब ये डिस्टिल वाटर निकाल रहे हैं, इसका मतलब कोई ना कोई पाउडर का इंजेक्शन ये डिज़ोल्व करने वाले हैं। तो मैं बता रहा था आपको कि ये अगर पानी जो निकल रहा है, ये देखिए निकाल रहे हैं हमारी टीम के सदस्य, पानी जो निकल रहा है वो अगर मान लीजिए दूध में मिल जाए, यानी दूध की जगह ये पानी चला जाए, तो स्थिति बहुत ही ज़्यादा गंभीर होगी, वो थन ठीक होना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल रहेगा। तो जहाँ पे भी आप ऐसी अडिमा की कंडीशन देखते हैं और पानी अगर सीर में से आ रहा है दूध की जगह, तो आप तुरंत पशुपालक भाई को बोल दीजिए कि ये ठीक होना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, हम प्रयास कर रहे हैं। बाकी जहाँ तक सीर में से दूध आ रहा है और बाहर पानी भरा है तो निश्चिंत होकर हम इलाज करेंगे, जैसा कि हमारे मनोज जी कर रहे हैं, अभी प्रैक्टिकली आपको दिखा रहे हैं, आराम से ठीक हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। इन्होंने स्ट्रेप्टोपेनिसिलिन ग्रुप जो है वो यूज़ किया है इसमें, यहाँ पे एंटीबायोटिक के तौर पे स्ट्रेप्टोपेनिसिलिन जो कि लोकल इन्फेक्शन में बहुत ही अच्छा काम करता है, और इन्होंने डिस्टिल वाटर डाल करके हिला के रख दिया है। अब अगला इंजेक्शन जो यूज़ करने वाले हैं वो है कीटोप्रोफेन। कीटोप्रोफेन हम सभी को पता है दर्द, सूजन, बुखार, अकड़न सब में काम करता है, तो वो भी यहाँ पे इन्होंने तीन एम एल यूज़ किया है, कीटोप्रोफेन तीन एम एल। ये देखिए अब यहाँ पे इन्होंने हमारे नए सदस्य जो कि अयोध्या से आए हैं इनको पकड़वा दिया है। अच्छे तरीके से ये मालिश कर रहे हैं अभिषेक जी पांडे। अब अगला इंजेक्शन ये कौन सा लेने वाले हैं मनोज जी? देखिए फ्रूसेमाइड, ये इंजेक्शन अडीमा में बहुत अच्छा काम करेगा फ्रूसेमाइड। हालांकि ये पेशाब उतारने का इंजेक्शन है, लेकिन सूजन में भी इसका रोल जो है वो बहुत ही अच्छा है और सूजन में ये बहुत अच्छा काम करता है। इसको लेके हमने एक अलग पूरा वीडियो भी बनाया था जो डिस्क्रिप्शन में है, आप देख लेना। तो ये भी तीन एम एल इन्होंने दूसरी साइड में लगा दिया है इंट्रामस्कुलरली। ये देखिए आराम से अभिषेक जी मालिश कर देंगे। अब अगला इंजेक्शन ये यूज़ करने वाला है चिर परिचित सी पी एम। सी पी एम और बी कॉम्प्लेक्स जहाँ पे भी एंटीबायोटिक लगता है वहाँ लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि किसी भी प्रकार का नेगेटिव इफेक्ट ना हो। अगर ये नहीं लगाएंगे, इनके बगैर एंटीबायोटिक हमने लगा दिया है तो दूध कम हो जाएगा। ये देखिए बी कॉम्प्लेक्स और सी पी एम दोनों को तीन तीन एम एल इन्होंने शामिल कर लिया है ताकि बार बार प्रिक ना करना पड़े।
और वही गर्दन पे थोड़ा सा आगे इंट्रामस्कुलरली इन्होंने लगा दिया है। अभिषेक जी ने मालिश शुरू कर दी है, पानी से साफ कर लिया है, पूरा सिस्टम मनोज जी फॉलो कर रहे हैं। अब लिया है इन्होंने इन्होंने स्ट्रेप्टोपेनिसिलिन, जो पहले डिजोल्व किया था वो लगा रहा है। स्ट्रेप्टोपेनिसिलिन फ्रेंड्स ये ढाई ग्राम में आता है, जो कि बकरियों के लिए ओवरडोज है, तो इसको हम आधा लगा देंगे। अगर हमारे पास अदर केस है दूसरा तो वहाँ पे यूज़ कर लेंगे, अगर नहीं है तो फेंक देंगे, जबकि यहाँ पे लगाएंगे आधा ही। जैसे कि इन्होंने दस एम एल डिस्टिल वाटर डाला था तो साढ़े बारह एम एल पूरा जो सॉल्यूशन बना है उनमें से ये आठ या साढ़े आठ एम एल के आसपास इसमें से निकाल लेंगे, बाकी फेंक दिया जाएगा। ये देखिए दो बार, सेकंड टाइम इन्होंने पाँच एम एल भरा था, तो ये देखिए थर्ड टाइम इन्होंने और ले लिया है तीन, यानी कि टोटल इन्होंने आठ साढ़े आठ एम एल इसमें से लगा दिया है। अब जो बाकी बचा है वो देख लेते कितना, ये इतना सा बचा है बस, ये हमें डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा या फिर कोई दूसरा पेशेंट हो तो उसमें हम यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ऐसी कंडीशन अगर हमें कहीं भी मिले तो ये समझ जाना है कि जब तक अंदर सीर में दूध के साथ पानी नहीं मिला है तब तक ठीक होने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं और हंड्रेड परसेंट इसमें रिजल्ट भी मिलता है। दो दिन हमें ये ट्रीटमेंट करना होता है, उसके बाद एकदम से ठीक हो जाती है। इसके अलावा यहाँ पे हम आइसोफ्लूफेरोडोन इंजेक्शन भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एक तो इंजेक्शनों की संख्या ज़्यादा हो जाएगी, दूसरा ये बीमारी सिर्फ ताज़ा ब्याई हुई बकरियों में ही होती है, और जहाँ पे ये देखिए दूध सीर में से सही आ रहा है, जहाँ पे ताज़ा ब्याई हुई में होती है आइसोफ्लूड लगा देंगे तो दूध सुखा देगा। तो हमें पूरा पशुपालक का फ़ायदा देखते हुए हमें ट्रीटमेंट करना है। इसके अलावा फ्रेंड्स इसका अगर आप देसी इलाज जानना चाह रहे हैं तो हमारा ये जो चैनल है डी डी रामावत, इस पर हम सभी प्रकार के देसी इलाज बताते हैं, जो कि डिस्क्रिप्शन में भी अभी आपको मिल जाएंगे।